Swain Classes में आप सबको नमस्कार। तो बिना देर किए हुए चलते हैं अपने टॉपिक पर। दोस्तों, ये वीडियो मार्केट में नया है और ये ट्रिक मार्केट में नया है। आप पहाड़ याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आप इसी ट्रिक को याद रखिए। दो सेकंड में आपका टेबल आपके हाथ में, कोई भी मल्टीप्लिकेशन हो दो सेकंड में। तो चलिए शुरू करते हैं। पिछले वीडियो में हम एक से नौ तक का टेबल का ट्रिक्स बताए थे। अभी ग्यारह से निन्यानवे, इलेवन टू नाइन्टी नाइन टेबल का ट्रिक्स हम आपको बताएंगे। मल्टीप्लिकेशन का ट्रिक यही है कि सक्सेसिव एडिशन है। एट इंटू सेवन, आठ को सात बार जोड़ो, नाइन इंटू एट, नौ को आठ बार जोड़ो। लेकिन ये सब सिंगल डिजिट के मल्टीप्लिकेशन से, टेबल से। जब डबल डिजिट से आते हैं और बड़े-बड़े नंबर आते हैं तब कुछ नया ट्रिक इस्तेमाल करना पड़ेगा। जैसे एट्टी सेवन इंटू नाइन, तो एट्टी सेवन को नौ बार जोड़ना पड़ेगा। ये तो दो सेकंड में आएगा नहीं कि बिना कागज कलम में ये होगा ही नहीं। और दूसरी बात है सेवेंटी, सेवेंटी सिक्स इंटू एट, ये भी छिहत्तर को आठ बार जोड़ना ये भी मुश्किल है। तो इसके लिए हमने नया ट्रिक लाए हैं। एट्टी सेवन इंटू नाइन, इसका आंसर है सेवन एट थ्री। उसी तरह सेवेंटी सिक्स इंटू एट, इसका आंसर है सिक्स जीरो एट। तो चलिए देखते हैं ट्रिक्स। वीडियो अगर पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। ऐसे सुंदर सुंदर टिप्स और ट्रिक्स के एजुकेशनल वीडियो अपने दोस्तों और रिलेटिव के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ऐसे नए नए वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और नीचे दिए हुए नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि नए नए वीडियो अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। एट्टी सेवन इंटू नाइन, अभी क्या करते हैं, हम नौ में नहीं मल्टीप्लाई करते हैं, हम क्या करेंगे ना दस में मल्टीप्लाई करेंगे। अगर हमने दस में मल्टीप्लाई करेंगे तो एक बार ज़्यादा मल्टीप्लाई हो गया तो एक बार घटा लेंगे, एक बार एट्टी सेवन को हमने घटा लेंगे तो आ-, अपना आंसर सही आ जाएगा। तो चलिए, तो एट्टी सेवन इंटू नाइन की बजाय हम एट्टी सेवन को दस में मल्टीप्लाई कर लेते हैं क्योंकि ये आसान है। दस में मल्टीप्लाई करना किसी चीज़ को आसान है। अब ये कितना हो गया, एट्टी सेवन इंटू टेन कितना हो गया ना आठ सौ सत्तर। एट्टी सेवन एक बार ज़्यादा लिए थे ना, अभी एट्टी सेवन को माइनस कर लेंगे, एक बार घटा लेंगे तो अपना स-, आंसर आ गया seven eighty three, seven eight three. तो एक मल्टीप्लिकेशन हो गया, एक सब्सट्रैक्शन, तो जो कि दिमाग में बिना कागज बिना कलम से हो जाएगा और कितना दो सेकंड में हो जाएगा। आपको बस आठ सौ सत्तर माइनस एट्टी सेवन करना है। और देखते हैं आठ सौ सत्तर और माइनस एट्टी सेवन वो भी आसान है, वो हम बता देते हैं कैसे माइनस करना है। हम स्टेप्स में माइनस करेंगे, जैसे कि आठ सौ सत्तर को आठ सौ और सत्तर कर लेते हैं और एट्टी सेवन को सेवनटीन और सेवेंटी, तो अपना ये माइनस प्लस कैंसिल हो जाएगा। हमको केवल माइनस करना है, 800 से 17 माइनस करना है, तो अपना आंसर है 783। अब दूसरा तरीका देखते हैं, दूसरा ट्रिक्स। अब हमने पहला ट्रिक में 9 को 10 बनाए थे, राउंड किए थे। अब ये 9 को नहीं करेंगे, हमने 87 को राउंड करेंगे। तो 87 को राउंड कैसे करेंगे, उसका नज़दीक है 90, और अगर 90 में हमने 9 को मल्टीप्लाई करेंगे तो 3 बार ज़्यादा मल्टीप्लाई हो गया, तो हमको 3 बार घटाना भी है। यही चीज़ याद रखना है। अगर हमने 87 को राउंड किया तो हमने जितना बढ़ाया उतना घटाना है। तब चलिए 90 इंटू नाइन तो कितना हो गया 810, और हमको घटाना है कितना, 3 इंटू नाइन ट्वेंटी सेवन, तो अपना आंसर 783 आ गया। आसान है। तो मल्टीप्लिकेशन को सब्सट्रैक्शन में कन्वर्ट करना है और 2 सेकंड में आंसर निकालना है। और ये सब्सट्रैक्शन कैसे करना है ये भी बता देते हैं। 810 को वही 2 स्टेप करना है, 800 एक राउंड फिगर बनाना है और एक राउंड फिगर, और 27 को 17 और 10 करना है, क्योंकि हमको ये 10 10 इसको कैंसिल करना है, प्लस 10 माइनस 10, ताकि अपना सब्सट्रैक्शन इजी हो जाएगा। 800 से 17 माइनस होगा और अपना आंसर आ गया। बिल्कुल आसान है। तीसरा ट्रिक पर चलते हैं। अभी हमने 87 को वही 87 को राउंड करना है। पहले हमने 90 किए थे और 3 किए थे, अभी ऐसे करना है कि 80 और 7 ऐसे करेंगे। तो 80 इंटू नाइन कितना होगा, 720। 7 इंटू नाइन कितना होगा, सेवन नाइन जार सिक्सटी थ्री। तो इसको जोड़ना है, करना तो वही है, बस मल्टीप्लिकेशन है 87 इंटू नाइन, करना हमको कितना है ना 720 से 63 जोड़ना है, बस अपना आंसर आ गया। तो ये 3 ट्रिक्स है, जो भी ट्रिक आपको पसंद आए, जो भी ट्रिक अच्छा लगे, जो भी ट्रिक में आप मास्टरी हो, वही ट्रिक आप इस्तेमाल कीजिएगा और रिजल्ट आपका हाथ में है। अभी और एक एग्जाम्पल लेते हैं, 76 इंटू एट। अभी हमने पहले 8 को राउंड कर सकते हैं, तो 8 को राउंड करेंगे मतलब हम 10 में मल्टीप्लाई करेंगे और 2 में मल्टीप्लाई करके घटाएंगे, 2 बार घटाएंगे। तो 76 इंटू टेन कितना हो गया, 760, और घटाएंगे कितना, 76 इंटू टू, एक सौ बावन, वन फिफ्टी टू। आंसर कितना हो गया, 608। यह है सब्सट्रैक्शन, 3 डिजिट का सब्सट्रैक्शन। बस मल्टीप्लिकेशन हो गया सब्सट्रैक्शन में। आपका सब्सट्रैक्शन अगर इतना कॉन्फिडेंस नहीं है, बाकी जो दूसरे 2 ट्रिक्स है आप उसमें भी कर सकते हैं, लेकिन ये सब्सट्रैक्शन कैसे आसान होगा वो भी हम आपको दिखा देते हैं। 760 से हमको माइनस करना है 100, पहले एक सौ बावन माइनस करना है ना, 152, पहले 100 माइनस कर लीजिए, हो गया 660।
660 से आप बावन माइनस कीजिए तो ये हो गया 608, ये हो गया आसान। तो आपका दो सेकंड में रिजल्ट आ गया। तो चलिए दूसरा ट्रिक्स देखते हैं। दूसरा ट्रिक्स में हम क्या करेंगे, हमने 76 को राउंड करेंगे। एक तो राउंड है 80 कर सकते हैं, एक तो राउंड है 70 कर सकते हैं। तो ये पहले 80 करके देखते हैं। 76 को 80 करेंगे, छिहत्तर को 80 कर रहे हैं मतलब 8 को हमने चार बार ज्यादा ले रहे हैं तो चार बार घटाएंगे भी। तो 80 इंटू एट, अस्सी अट्ठे कितना हो गया 640, घटाएंगे कितने चार अट्ठे बत्तीस, तो 640 माइनस थर्टी टू, यही आपका मल्टीप्लीकेशन है। जितना टाइम लगेगा इसी में ही लगेगा। 640 से 32 घटाना जितना टाइम उतना ही लगेगा। आपका हो गया 608। चलिए अभी देखते हैं मल्टीप्लिकेशन का तीसरा ट्रिक। अभी 76 को हम कैसे करेंगे ना, पहले 70 और 6 ऐसे तोड़ेंगे इसको। तो 70 इंटू एट तो कितना हो गया 560, और बचा कितना 6 इंटू एट कितना हो गया 48, और इसका जोड़ने से कितना हो गया 608। कितना सेकंड लगे, दो सेकंड। आपको प्रैक्टिस करना है। अभी देखते हैं 19 का टेबल, 19 हो या उनतीस हो या उनतालीस हो, जिसमें 9 आगे है, इकाई के घर में 9 है, तो हमने वही 9 का टेबल अभी याद करते हैं। 9 का टेबल में जो रिजल्ट आता है उसका इकाई का घर में 9 8 से लेके वो एक सीक्वेंस में 0 तक आता है। तो वो 19 में भी है, उनतीस में भी है, तो जिसमें इकाई के घर में 9 है तो ये ऐसे ही आएगा। तो अगर हमें कोई मान लीजिए कि उन्नीस इंटू सेवन, और एक ट्रिक इसका है कि हम जिसमें मल्टीप्लाई करते हैं वो और उसका इकाई का घर में जो नंबर आता है वो दोनों मिलके 10 होते हैं। आप देख लीजिए सेवन प्लस थ्री कितना हो गया 10, और भी एक ले लीजिए पाँच उन्नीस पंजे, तो इसका देखिए इकाई का घर में जो रिजल्ट आएगा उसका इकाई का घर में 5 हो गए 10। वैसे ले लीजिए उन्नीस इंटू नौ, उसका जो रिजल्ट आएगा उसका इकाई का घर में 1 है, तो दोनों मिलकर 10 हो गया। इसका मतलब हम अगर किसी को मल्टीप्लाई कर रहे हैं वो जो रिजल्ट आएगा उसका इकाई का घर हमको पता चल जाएगा, क्योंकि 10 से वो नंबर माइनस कर लेंगे। तो चलिए अब देखते हैं 19 इंटू सेवन कितना होता है। तो हमें पता है 19 इंटू सेवन, उसका इकाई का घर में कितना आएगा टेन माइनस सेवन, इकाई का घर में आएगा यूनिट प्लेस में आएगा 3, और बाकी कितना आएगा। इसमें क्या करना है हमको, ये तो नाइन इंटू सेवन हो गया, 3 आ गया, अब क्या बचा है वन इंटू सेवन। अभी इसमें क्या करना है वन इंटू सेवन हो गया 7, और इसमें जोड़ना है कितना 7 से 1 घटा के हो गया अपना आंसर। और एक ले लेते हैं नाइनटीन इंटू सिक्स, तो इकाई का घर में कितना आएगा दस माइनस छः इकाई का घर में चार आएगा, बाकी कितना आएगा? वन इंटू सिक्स हो गया छः, और इसमें जोड़ना कितना है? छः से एक कम। देखो आपका आंसर आ गया। चलिए अब एक और एक नंबर ले लेते हैं, सेवेंटी नाइन इंटू कोई भी ले लीजिए नंबर, सेवेंटी नाइन इंटू सिक्स, हमें वही ये फॉर्मूला है, इकाई का घर में इसका कितना आएगा? चार आएगा। कैसे? दस माइनस छः चार, इकाई का घर में चार आएगा, चार ले लेते हैं। बाकी की क्या नंबर आएगा? बाकी जो नंबर आएगा देखिए ये सेवन है, सेवन इंटू सिक्स यही मल्टीप्लाई करना है, फोर्टी टू, और इसमें कितना जोड़ना है? छः में मल्टीप्लाई किए हैं, छः में जब मल्टीप्लाई किए हैं जोड़ेंगे कितना ना, उससे एक कम जोड़ेंगे, पाँच इसमें जोड़ेंगे, कितना हो गया? फोर्टी सेवन। ये अपना आंसर हो गया फोर्टी सेवन। ये सारे नंबर में काम करेगा। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, सेवेंटी नाइन इंटू नाइन, इकाई का घर में कितना आएगा? दस माइनस नाइन वन आएगा, और बाकी क्या नंबर आएगा? सेवन इंटू नाइन हो गया सिक्सटी थ्री, और जोड़ना कितना है? एट, हो गया सेवेंटी वन, हो गया अपना आंसर। अच्छी बात है आप वीडियो देखते हैं, लेकिन आप सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि हमें भी थोड़ा फायदा होगा। आप देखते रहिए अपने चैनल, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और ऐसे धांसू धांसू वीडियो देखने के लिए और अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए, ऐसे नए नए ट्रिक्स जानने के लिए आप देखते रहिए Swain Classes.
मैं आप सबको नमस्कार। इस चैनल के माध्यम से एजुकेशन।
Thank you, नमस्कार।